Hello everyone, welcome to my YouTube channel Pharma Researcher. So आज है day thirteen daily pharma MCQ dose series में, जिसमें हम डेली के टेन एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व करते हैं with detailed explanation and additional information, जो कि आपके आने वाले सभी फार्मेसी रिलेटेड एग्ज़ाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। सो, पहला क्वेश्चन है, intramuscular injection is given to. So intramuscular injection, जिसे I am injection short form में कहा जाता है, तो ये किस मसल में दिया जाता है? सो ऑप्शन ए है deltoid, B gluteus maximus, C rectus femoris और D all of the above. So intramuscular injection जो है वो इन सभी मसल्स में जो है वो दिया जाता है। सो इसमें option D all of the above is correct answer. अब बात करें डेल्टोइड मसल की, तो डेल्टोइड मसल जो है वो आपकी अपर आर्म में प्रेजेंट होती है, ठीक है, it is present in upper arm. Then बात करूं ग्लूटियस मसल की, तो ग्लूटियस मसल जो है वो आपके बुटक्स यानी कि हिप्स वाले पोर्शन में आपके प्रेजेंट होती है। देन बात करूं रेक्टस फेमोरिस की, तो ये आपकी थाई में प्रेजेंट होती है। तो ये तीन अलग अलग लोकेशन पे ये डिफरेंट मसल्स जो हैं वो पाई जाती हैं। इन सभी मसल्स में इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन जो है वो दिया जा सकता है। इसके अलावा इन तीन मसल्स के अलावा एक आपकी ट्राइसेप्स मसल होती है, ट्राइसेप्स मसल, वहाँ पे भी इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन जो है वो दिया जा सकता है। अब ये जो डिफरेंट मसल्स मैंने आपको बताई, तो इन डिफरेंट मसल्स में जो आपका सेंसरी नर्व्स हैं, ठीक है, सेंसरी नर्व्स जो है वो कम होती हैं, ठीक है, उनकी सप्लाई जो है वो यहाँ पे कम होती है एंड वेस्कुलरिटी इनमें ज़्यादा होती है, ठीक है। ये मसल्स जो हैं वो हाई वेस्कुलर होती हैं लेकिन कम सेंसरी नर्व्स वाले एरियाज होते हैं। अब इनमें सेंसरी नर्व्स कम होने की वजह से इनमें माइल्ड इरिटेंट ड्रग्स भी दिए जा सकते हैं, ठीक है, माइल्ड इरिटेंट ड्रग्स को भी दिया जा सकता है। एंड वेस्कुलरिटी ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा कि जो ड्रग की अब्जॉर्प्शन होगी एक्वा सॉल्यूशन में वो आपकी फास्ट हो जाएगी। क्या चीज़ फास्ट होगी? ड्रग की जो अब्जॉर्प्शन होगी किसमें, एक्वा सॉल्यूशन में, वो फास्ट हो जाएगी। सो, ये था इन मसल्स के बारे में। देन बात करूं I am root के बारे में, सो uh, इसमें एक इसकी प्रॉपर्टी आती है कि ये लेस पेनफुल होता है, ठीक है, I M route is less painful and इसमें सेल्फ इंजेक्शन जो है, ठीक है, self injection mean self administration जो है वो इम्प्रैक्टिसेबल है, मीन्स इसको प्रैक्टिस नहीं किया जा सकता है, मतलब कर सकते हैं लेकिन नहीं किया जाता है क्योंकि इसमें जो नीडल है उसकी डीप पेनिट्रेशन जो है वो रिक्वायर्ड रहती है।
देन इसके अलावा इस पर एक क्वेश्चन और बनता है इंट्रामस्कुलर रूट के ऊपर कि इसमें जो आपकी डिपोट प्रिपरेशंस होती हैं, ठीक है, जो भी आपकी डिपोट प्रिपरेशंस होती हैं, जैसे जिसमें आपकी ऑयली सॉल्यूशंस आ जाते हैं, ऑयली सॉल्यूशंस आ जाते हैं एंड एक्वस सस्पेंशंस आ जाती हैं, ऑयली सॉल्यूशन और एक्वस सस्पेंशन। सो ये डिपोट प्रिपरेशंस को इंजेक्ट किया जाता है इन रूट के थ्रू। सो ये दोनों आपको याद रखनी है, oily solutions and aqueous suspensions, जिन्हें डिपोट प्रिपरेशन कहा जाता है। देन इसके अलावा इसमें एक कंडीशन के ऊपर क्वेश्चन बन सकता है, जिसमें कि ये कंडीशन है कि जो इंट्रामस्कुलर इंजेक्शंस हैं, तो इंट्रामस्कुलर इंजेक्शंस को एंटीकोगुलेंट, एंटीकोगुलेंट ट्रीटेड पेशेंट, कौन से एंटीकोगुलेंट ट्रीटेड पेशेंट में अवॉइड करना चाहिए। अब इनको क्यों अवॉइड करना चाहिए? क्योंकि अगर इनको intramuscular injection anticoagulant treated patient में दिए जाएंगे so it will cause local haematoma, ठीक है, लोकल हेमेटोमा कंडीशन जो है वो इसमें अराइज हो जाएगी। ये नाम आपको याद रखना है, किस कैटेगरी के पेशेंट को नहीं देना है, एंटीकोगुलेंट ट्रीटेड पेशेंट्स को। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे आपके इंट्रामस्कुलर रूट के। इसके अलावा जो पेरेंटल रूट हैं उस पर कुछ और क्वेश्चन जो हैं वो बनते हैं, प्रीवियसली पूछे गए हैं, वो हम देख लेते हैं। सो एक क्वेश्चन इसमें बनता है कि थ्रोम्बोफ्लेबिटिस, ठीक है, एक कंडीशन होती है थ्रोम्बोफ्लेबिटिस, ये कंडीशन जो है वो किस रूट की वजह से आती है, ठीक है। तो ये जो है ये आपकी आईवी एडमिनिस्ट्रेशन की वजह से एक कंडीशन अराइज होती है थ्रोम्बोफ्लेबि थ्रोम्बोफ्लेबिटिस। तो एक क्वेश्चन ये बनता है। दूसरा बनता है बायो अवेलेबिलिटी के ऊपर कि बायो अवेलेबिलिटी किस रूट की हंड्रेड परसेंट रहती है, तो ये भी आपकी होती है आईवी रूट की। देन एक क्वेश्चन आपका बीसीजी वैक्सीन के ऊपर बनता है कि बीसीजी वैक्सीन जो है वो किस रूट के थ्रू दी जाती है, तो it is given through intradermal route. Intradermal route आपको बीसीजी वैक्सीन के केस में याद रखना है। देन एक क्वेश्चन आपका बनता है कि एंटरल रूट किसे कहा जाता है, सो एंटरल रूट होता है आपका ओरल रूट। पेरेंटल, आईवी ये सभी को एंटरल रूट नहीं किया कहा जाता है, ये इंट्रावेनस रूट्स होते हैं। एंटरल रूट जो है वो आपका होता है ओरल रूट। तो ये तीन चार पॉइंट जहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, सो ये कुछ पॉइंट्स थे। अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which one is not selective COX two inhibitor. इनमें से सेलेक्टिव कोक्स टू इनहिबिटर कौन सा नहीं है? तो सेलेकॉक्सिब, रोफेकॉक्सिब एंड इटोरिकॉक्सिब, ये तीन ड्रग जो हैं वो आपके सेलेक्टिव कोक्स टू इनहिबिटर्स हैं। लेकिन किटोरोलैक जो है ये आपका सेलेक्टिव कोक्स टू इनहिबिटर नहीं है, it is a non selective COX inhibitor. तो अभी सभी ड्रग्स के बारे में देख लेते हैं, सेलेकॉक्सिब, रोफेकॉक्सिब एंड इटोरिकॉक्सिब। तो जो ये तीन ड्रग हैं ये आपके सेलेक्टिव कोक्स टू इनहिबिटर हैं, these are the selective COX two inhibitor. अब सेलेक्टिव कोक्स टू इनहिबिटर से क्या मीनिंग है? मीन्स कि ये आपके कोक्स टू एंजाइम की एक्टिविटी को सेलेक्टिवली इनहिबिट करेंगे। मीन्स सिर्फ और सिर्फ कोक्स टू एंजाइम की एक्टिविटी को ही जो है वो इनहिबिट करेंगे। एंड ये जो कोक्स टू एंजाइम है ये आपका इन्फ्लामेशन एंड पेन में जो है वो रोल प्ले करता है, ठीक है, उनमें इन्वॉल्व रहता है। सो, जो आपके कोक्स टू इनहिबिटर्स हैं, जो ये तीन ड्रग आ गए, ये क्या करेंगे, ये आपकी इन्फ्लामेशन को भी रिड्यूस करेंगे एंड पेन से भी रिलीफ देंगे। तो ये बात होगी इन तीन ड्रग की। अब बात करूँ किटोरोलैक की, तो किटोरोलैक जो है वो एक नॉन सेलेक्टिव, ठीक है, it is a non selective COX inhibitor, ठीक है, नॉन सेलेक्टिव कोक्स इनहिबिटर, जिसका मीनिंग है कि किटोरोलैक जो है वो आपका कोक्स वन और कोक्स टू एंजाइम, ठीक है, कोक्स वन एंड टू इन दोनों एंजाइम्स को इनहिबिट कर सकता है। एंड सेम ये भी आपका इन्फ्लामेशन एंड पेन को रिड्यूस करने में हेल्प करेगा। अब जो आपका किटोरोलैक है या फिर अदर जो भी आपके नॉन सेलेक्टिव कोक्स इनहिबिटर्स आते हैं, उनमें साइड इफ़ेक्ट्स का रिस्क जो है वो बढ़ जाता है। साइड इफ़ेक्ट जैसे कि आपके जीआई ब्लीडिंग हो गया, ठीक है, इसका साइड इफ़ेक्ट, या अल्सर्स जो हैं, इन ये साइड इफ़ेक्ट जो हैं वो ग्रेटर रिस्क पे होते हैं as compare to selective one, ठीक है, इनके कंपैरिजन में। अब ये क्वेश्चन बेसिकली एक क्लासिफिकेशन के ऊपर पूछा गया था, नसेड्स की क्लासिफिकेशन के ऊपर, non steroidal anti inflammatory drugs. तो इसकी मेन मेन क्लासिफिकेशन देख लेते हैं जहाँ से क्वेश्चन जो है वो काफ़ी बार आता है। सो सेलेक्टिव कोक्स टू इनहिबिटर हमने ये तीन देखे। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट ड्रग है जो है आपका पैरेकॉक्सिब। पैरेकॉक्सिब भी आपका सेलेक्टिव कोक्स टू इनहिबिटर है। इसके अलावा एक क्वेश्चन जो है वो बनता है आपका प्रेफरेंशियल कोक्स टू इनहिबिटर। ये तो आपके हो गए सेलेक्टिव कोक्स टू इनहिबिटर। अब एक बनता है प्रेफरेंशियल कोक्स टू इनहिबिटर। तो इसमें कौन कौन से ड्रग आ जाते हैं? तो इसमें आपका निमेसुलाइड आ जाता है, डिक्लोफिनेक आ जाता है, एसिक्लोफेनेक आ जाता है इसी में, देन मेलॉक्सिकैम, meloxicam and etodolac, etodolac. तो ये सब ड्रग्स आते हैं जो कि आपके किस कैटेगरी में आते हैं, preferential COX two inhibitors category में ये कुछ ड्रग्स आते हैं। इसके अलावा जो नॉन कॉक्स इनहिबिटर्स हैं, नॉन सेलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर्स, जिन्हें ट्रेडिशनल नसेड्स भी कहा जाता है, उनमें एक क्वेश्चन आपका बनता है एस्पिरिन के ऊपर। ठीक है, एस्पिरिन किसका डेरिवेटिव है? सो ये आपका सेलिसाइलेट डेरिवेटिव है, इसके ऊपर काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है। इसके अलावा अदर नॉन सेलेक्टिव में सब कैटेगरीज आती हैं, जैसे कि आपका प्रोपियोनिक एसिड डेरिवेटिव हो गया, उसमें इबुप्रोफेन आ जाता है, नेप्रोक्सेन आ जाता है, कीटोप्रोफेन आ जाता है, फ्लूरबीप्रोफेन आ जाता है। वैसे ही फेनामेट डेरिवेटिव्स आते हैं जिसमें मीफेनामिक एसिड आ जाता है, और इनोलिक एसिड एक कैटेगरी आती है, ठीक है, इनोलिक एसिड डेरिवेटिव जिसमें आपका पिरोक्सिकैम आ जाता है, ठीक है, पिरोक्सिकैम और टेनॉक्सिकैम। तो ये दो ड्रग याद रखने हैं। एंड एक और कैम वाला जो ड्रग है वो आपका प्रेफरेंशियल कोक्स टू इनहिबिटर्स में आता है, जो मैंने अभी आपको बताया, जिसमें आपका मेलॉक्सिकैम ड्रग आता है। तो ये तीन ड्रग जो हैं वो अलग-अलग कैटेगरी में आते हैं, तो तीनों आपको याद रखने हैं। इसके अलावा एक कैटेगरी है आपकी acetic acid derivative. Acetic acid derivative में आपका कीटोरोलैक आता है, जो कि यहाँ पे ऑप्शंस में दिया गया था। देन इसके अलावा इंडोमिथासिन, ठीक है, इंडोमिथासिन भी एसिटिक एसिड डेरिवेटिव्स में आता है। एंड एक आता है आपका नेबुमेटोन। तो ये कुछ ड्रग्स हैं जो कि एसिटिक एसिड डेरिवेटिव्स हैं, एंड ये सारे ही आपके नॉन सेलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर्स हैं। सभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है the science and technology of small particles is. So small particles की साइंस एंड टेक्नोलॉजी को क्या कहा जाता है? तो ये आपका होता है माइक्रोमेरिटिक्स। दिस इज माइक्रोमेरिटिक्स, ठीक है। It is a science and technology which deals with small properties. And इसमें आपकी बेसिकली दो टाइप्स की प्रॉपर्टीज आती हैं for particle to characterize. Particle को कैरेक्टराइज करने के लिए दो टाइप्स की प्रॉपर्टी रहती हैं। एक आपकी होती है फंडामेंटल प्रॉपर्टीज़ एंड दूसरी आपकी आती हैं डिराइव्ड प्रॉपर्टीज़।
तो इन दोनों प्रॉपर्टीज़ के ऊपर जो है वो काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सी प्रॉपर्टी फंडामेंटल है, कौन सी प्रॉपर्टी डिराइव्ड है। सो फंडामेंटल में आपका सरफेस एरिया आ जाता है, पार्टिकल साइज आ जाता है, पार्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन आ जाता है, पार्टिकल नंबर हो गया, पार्टिकल वॉल्यूम हो गई, या फिर पार्टिकल की शेप हो गई। सो ये सारी प्रॉपर्टीज जो डायरेक्ट पार्टिकल्स के साथ रिलेटेड है वो आपकी फंडामेंटल प्रॉपर्टीज़ आ जाती हैं। वहीं पे अगर डिराइव्ड प्रॉपर्टीज़ की बात करूँ तो डिराइव्ड प्रॉपर्टी जो पाउडर के लिए या स्मॉल पार्टिकल्स के लिए डिराइव्ड रहती हैं, ठीक है। जैसे कि इसमें आपकी आ जाई पोरोसिटी, डेंसिटी, या फिर बल्कीनेस हो गया, या फिर फ्लो एबिलिटी हो गई पाउडर की। तो ये सारी प्रॉपर्टी जो हैं वो आपकी डिराइव्ड रहती हैं, जो पार्टिकल को कैरेक्टराइज करे, ठीक है, वो आपकी फंडामेंटल आ जाती हैं। जैसे कि उसका सरफेस एरिया, पार्टिकल साइज़ क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, नंबर क्या है, तो वो आपकी फंडामेंटल में आएंगी। देन बात करूँ मैक्रोमेरेटिक्स की, तो मैक्रोमेरेटिक्स जो है इसमें जो भी आपके बल्क मटेरियल्स होते हैं, जैसे कि आपका सॉलिड हो गया, लिक्विड, गैसेस, तो ये बल्क मटेरियल्स की फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ की जो स्टडी होती है वो आपकी होती है मैक्रोमेरेटिक्स। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है Anderson apparatus is used for determining particle size by which method. तो जो एंडरसन अपरेटस होता है वो पार्टिकल साइज को डिटरमाइन करने के लिए यूज़ किया जाता है, एंड इसमें कौन सा मेथड जो है वो एप्लीकेबल रहता है। तो इसमें आपका मेथड जो है वो यूज़ किया जाता है sedimentation method. Sedimentation method gravity sedimentation पे ये बेस्ड रहता है। इसके अलावा एंडरसन पिपेट में एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि एंडरसन अपरेटस जो है इसमें क्या चीज़ मेज़र की जाती है, पार्टिकल साइज डिटर्मिनेशन के लिए क्या चीज़ मेज़र की जाती है। तो इसमें स्टॉक डायमीटर जो है वो मेज़र किया जाता है। तो ये इसमें इम्पॉर्टेंट है। वहीं अगर इसके साइज़ रेंज की बात करी जाए तो इसमें वन से लेके 200 माइक्रोन साइज़ रेंज जो है वो इसमें रहती है कि इसमें सेडिमेंटेशन मेथड में या फिर एंडरसन पिपेट मेथड में। इसके अलावा अदर इसमें पार्टिकल साइज डिटर्मिनेशन के लिए और बहुत सारे मेथड्स हैं जिनके ऊपर क्वेश्चन बनता है, जिसमें एक आ जाता है आपका माइक्रोस्कोपी मेथड।
माइक्रोस्कोपी मेथड, ठीक है। इसमें जो आपका इंस्ट्रूमेंट यूज़ होता है वो होता है आपका optical microscope. Optical microscope microscopy method में यूज़ होता है। इसमें अगर मैं साइज़ रेंज की बात करूँ तो 0.2 से लेकर के 100 माइक्रोन जो है वो इसकी साइज़ रेंज रहती है। एंड इसमें किस चीज़ की मेज़रमेंट की जाती है, तो इसमें आपका तीन चीज़ें मेज़र की जाती हैं, आइदर फेरेट डायमीटर मेज़र किया जाएगा या फिर मार्टिन डायमीटर और प्रोजेक्टेड डायमीटर। तो ये टर्म्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अदर मेथड देखूँ तो उसमें एक मेथड आता है आपका पार्टिकल साइज डिटर्मिनेशन के लिए सीविंग मेथड, ठीक है। सीविंग मेथड में अगर इंस्ट्रूमेंट की बात की जाए तो सीविंग मेथड में मैकेनिकल शेकर जो है, सीविंग मेथड में क्या यूज़ किया जाता है, सीविंग मेथड में मैकेनिकल शेकर जो है ये इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है। एंड इसमें आपकी साइज़ रेंज जो है वो आपकी 50 टू 1500 माइक्रोन्स जो है वो इसमें साइज़ रेंज रहती है। देन इसके अलावा एक मेथड और होता है जो कि आपका रहता है कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी मेथड। अब इसके ऊपर एक इंपॉर्टेंट बनता है इंस्ट्रूमेंट को लेकर के, ठीक है। एक सेडिमेंटेशन में आपका इंस्ट्रूमेंट मोस्टली पूछा जाता है, दूसरा कंडक्टिविटी में इंस्ट्रूमेंट पूछा जाता है। सो कंडक्टिविटी में आपका इंस्ट्रूमेंट होता है कॉल्टर करंट इंस्ट्रूमेंट, या फिर इसको अदर नाम इसका है रोइको और हायक। एंड इसमें कंडक्टिविटी में या कॉल्टर कॉल्टर मेथड में या फिर इंस्ट्रूमेंट में क्या चीज़ मेज़र की जाती है, तो इसमें आपका इक्विवेलेंट वॉल्यूम डायमीटर जो है वो इसमें मेज़र किया जाता है। तो ये कुछ पॉइंट थे डिफरेंट पार्टिकल साइज डिटर्मिनेशन के मेथड्स के ऊपर जहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। सो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है Ziehl Neelsen staining is done for. तो ज़ील नीलसन स्टेनिंग किस टाइप के बैक्टीरिया फंगाई के लिए की जाती है? So Ziehl Neelsen staining is done for mycobacteria. किसके लिए की जाती है? माइकोबैक्टीरिया के लिए। So option A is right answer. Then इसके अलावा अदर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें, जैसा कि इंडिया इंक मेथड पे एक बार क्वेश्चन आता है, ठीक है। इंडिया इंक मेथड, ठीक है, इंडिया इंक मेथड जो है वो किसके लिए यूज़ किया जाता है? तो इंडिया इंक मेथड जो है it is use for capsule staining. किसके लिए यूज़ किया जाता है? कैप्सूल स्टेनिंग के लिए इंडिया इंक मेथड जो है वो यूज़ किया जाता है। देन बात करूँ अदर मेथड्स की, जिसमें आपका आ जाता है फोंटानाज मेथड।
फोंटानास मेथड जो है वो आपका स्पाइरोचेट स्टेनिंग के लिए यूज़ किया जाता है। देन इसके अलावा बात करूँ फंगस की स्टेनिंग के लिए, सो फंगस के आइडेंटिफिकेशन के लिए कौन-कौन से स्टेन यूज़ किए जाते हैं, तो इसमें एक स्टेन आता है आपका हिमेटोक्साइलिन एंड इोसिन, एक आता है आपका गोमोरी, एक आता है आपका गोमोरी मिथेनामाइन, मिथेनामाइन सिल्वर, एक स्टेन ये है, और दूसरा है आपका periodic acid Schiff, periodic acid Schiff. तो ये तीन स्टेन्स जो हैं वो मोस्टली आपके फंगस को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। सो यहाँ पे हमने इन तीनों को डिस्कस कर लिया। इसके अलावा स्टेनिंग पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है ग्राम स्टेनिंग के ऊपर, ठीक है। ग्राम स्टेनिंग जो कि gram positive and gram negative bacteria को डिफ्रेंशिएट करने के लिए की जाती है। सो इनमें मोस्टली कलर के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ पे ग्राम पॉजिटिव हो गया, ग्राम नेगेटिव हो गया। अब ग्राम पॉजिटिव स्टेनिंग में क्या होता है, सो ग्राम पॉजिटिव में क्या होता है कि जो बैक्टीरिया है वो आपका ब्लू या फिर वायलेट कलर को रिटेन कर लेता है, ठीक है। ब्लू वायलेट कलर इसमें आपका काउंटर स्टेन होता है और एक आपका प्राइमरी स्टेन होता है, ठीक है। सो सबसे पहले प्राइमरी स्टेन जब अप्लाई किया जाता है एंड उसके बाद में जब डीसॉल्युबलाइजिंग एजेंट जो है वो ऐड किया जाता है एंड उसके बाद में आपका काउंटर स्टेन ऐड किया जाता है, ठीक है। इस तीन प्रोसेस में, स्टेजेस में ये रहता है। सो जो आपके ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं वो आपके वायलेट कलर को जो है वो रिटेन कर लेते हैं, ठीक है। इसमें कलर फाइनल क्या रहेगा, तो यहाँ पे वायलेट कलर रिटेन किया जाता है, जबकि ग्राम नेगेटिव में वायलेट कलर नहीं रिटेन किया जाता, यहाँ पे पिंक कलर जो है वो रिटेन किया जाता है। सो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है Carr's compressibility index gives an idea about. So Carr's compressibility index जो है वो किस बारे में इंफॉर्मेशन देता है। सो कार्स कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स जो है वो एक वन ऑफ द मेथड है आपका फ्लो प्रॉपर्टी को डिटरमाइन करने के लिए, ठीक है। तो ये आपका पाउडर्स की फ्लो प्रॉपर्टी के बारे में इंफॉर्मेशन देता है, as well as cohesiveness of powders, powders की कोहेसिवनेस के बारे में भी इंफॉर्मेशन जो है वो आपकी कार्स कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स से मिलती है। सो इसमें option C both A and B जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब कार्स कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स को कार्स इंडेक्स भी कहा जाता है या परसेंट कंप्रेसिबिलिटी भी कहा जाता है। अब इसका जो फॉर्मूला रहता है कार्स कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स का, वो रहता है आपका, आपकी आ जाती है tapped bulk density, tapped bulk density minus untapped, ठीक है, माइनस अनटैप्ड बल्क डेंसिटी आ जाएगी। एंड इसको डिवाइड किया जाएगा किससे, टैप्ड बल्क डेंसिटी से, इससे टैप्ड बल्क डेंसिटी से, एंड इस पूरे को मल्टीप्लाई किया जाएगा हंड्रेड से। तो इस फॉर्मूला से आप कार्स कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इसमें दो तीन तरीके से क्वेश्चन जो है वो बनता है कि एक्सीलेंट फ्लो प्रॉपर्टी जिस पाउडर की होगी उसमें कार्स कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स की रेंज कितनी होगी। तो अगर पाँच से लेकर के पंद्रह तक कार्स कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स वैल्यू है तो जो फ्लो प्रॉपर्टी है वो आपकी एक्सीलेंट होगी। अगर यही वैल्यू आपकी फोर्टी से ज़्यादा है तो यहाँ पे एक्सट्रीमली पुअर जो है वो फ्लो प्रॉपर्टी रहेगी, एक्सट्रीमली पुअर। अगर यहीं पे ट्वेल्व टू सिक्सटीन के बीच में है तो आप कह सकते हैं कि गुड फ्री फ्लोइंग पाउडर है। अगर वहीं पे एटीन से लेकर के ट्वेंटी वन तक है तो वो फेयर या फिर पासेबल आप बोल सकते हैं, फेयर पाउडर ग्रेन्यूल्स हैं। एंड इसके बाद में ट्वेंटी थ्री से आगे जो है वो इसकी फ्लो प्रॉपर्टी जो है वो और डिग्रेड होती जाएगी, poor, very poor and then extreme poor आपकी फोर्टी से ऊपर हो जाएगी। इसके अलावा फ्लो प्रॉपर्टीज़ के ऊपर जो अदर मेथड्स आते हैं जिसमें आपका होजनर्स रेशो एक आता है, होजनर्स रेशो, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, होजनर्स रेशो का फार्मूला क्या होता है, तो it is simply tapped density divided by bulk density. So ये इसका सिंपल फार्मूला है होजनर्स रेशो कैलकुलेट करने का। इसमें आपको बेसिकली तीन मेन जो है वो वैल्यूज़ देखने को मिलेंगी। एक आपकी आ जाएगी लेस देन 1.25 जिसमें आपका गुड फ्लो आ जाएगा। एक आ जाएगी 1.25 से लेकर के 1.5 तक जिसमें आपका फ्लो जो है वो मॉडरेट हो जाएगा। और यहीं पर अगर ये वैल्यू आपकी 1.5 से भी ज़्यादा है so it will be a considered as poor flow. तो ये आपकी होगी होजनर्स रेशियो के बारे में। इसके अलावा मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक आपका आता है एंगल ऑफ रिपोज के ऊपर।
ठीक है, एंगल ऑफ रिपोज क्या है? सो एंगल ऑफ रिपोज का फॉर्मूला होता है tan theta is equal to H upon R. यहाँ पे एच हाइट होगी, आर जो है वो रेडियस हो गया। जब पाउडर को डाला जाता है कहीं पे भी फ्लैट सरफेस पे, तो यहाँ पे एक डायरेक्शन में जो है वो इसको डाला जाएगा, तो यहाँ पे कुछ इस टाइप से जो है वो पाउडर का ऐसे ढेर सा बन जाएगा। तो यहीं पे हाइट एंड यहाँ का रेडियस जो है वो चेक किया जाता है एंड इसी के बेसिस पे इसकी वैल्यू जो है वो कैलकुलेट की जाती है। ये आपका इसका फॉर्मूला हो गया। इसमें भी सेम क्वेश्चन आता है कि कैसा टाइप ऑफ फ्लो रहेगा कितनी वैल्यू पे। सो अगर 25 से कम वैल्यू रहती है एंगल ऑफ रिपोज की, so the flow will be excellent. Flow कैसा कंसीडर किया जाएगा? It will be excellent. अगर 25 से 30 के बीच में है सो ये कंसीडर किया जाएगा गुड। अगर 30 से 40 के बीच में है तो 30 से 40 के बीच में इसे पॉसिबल बोला जाएगा एंड अगर 40 से ऊपर है तो इसे वेरी पुअर कैटेगरी में कहा जाएगा। सो, ये कुछ पॉइंट्स हैं, इसमें आप ये रख सकते हैं। एक्सीलेंट वाले आपको सभी याद रखने की एक्सीलेंट फ्लो जो है वो कितनी वैल्यू पे रहेगा। सो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है phase inversion temperature is called. तो फेज इन्वर्जन टेम्परेचर को क्या कहा जाता है? तो phase inversion temperature is known as H L B temperature. ठीक है, फेज इन्वर्जन टेम्परेचर होता है आपका एच एल बी टेम्परेचर। तो इसमें ऑप्शन डी इज करेक्ट. अब एच एल बी टेम्परेचर क्या होता है? तो ये ऐसा टेम्परेचर होता है जहाँ पे आ, किसी भी सर्फेक्टेंट का जो हाइड्रोफिलिक हाइड्रोफिलिसिटी एंड लिपोफिलिसिटी जो है वो आपके एक बैलेंस पे हो, ठीक है, वो दोनों बैलेंस्ड हो। अब इसमें बात आ गई है एच एल बी की। ठीक है, एच एल बी के ऊपर काफ़ी टाइम क्वेश्चन जो है वो आता है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो एच एल बी आपका होता है हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक बैलेंस, जिसकी रेंज जो है वो एक से लेकर के चालीस तक इसकी रेंज रहती है। वन जो है वो कंसीडर की जाती है ओलिक एसिड की एंड फोर्टी जो है ये कंसीडर की जाती है सोडियम लॉरिल सल्फेट की। एक क्वेश्चन आता है कि एच एल वी स्केल जो है इसे किसने इन्वेंट किया था, ठीक है, किसने इसको प्रपोज किया था। सो एच एल वी स्केल जो है it was given by Griffin, Griffin ने इसे प्रपोज किया था। तो एक क्वेश्चन इस पे ये बन जाता है।
दूसरा इस पे एक स्टेटमेंट के रूप में इसमें क्वेश्चन आता है कि एच एल वी वैल्यू और हाइड्रोफिलिसिटी या लिपोफिलिसिटी के बीच में क्या रिलेशन है। तो इसमें ये होता है कि जितनी कम एच एल वी वैल्यू होगी उतना ज़्यादा लिपोफिलिक कंपाउंड जो है वो आपका रहेगा। ठीक है, वन की साइड पे जितनी आपकी वैल्यू रहेगी वो उतना ही लिपोफिलिक रहेगा। जैसे वन से इसकी वैल्यू जो है बढ़ने लगेगी टू थ्री सेवन टेन, तो ये उतना ही हाइड्रोफिलिक जो है वो आपका कंपाउंड होने लगेगा। Means higher the H L V value more will be the hydrophilicity of compound. इसके अलावा इसमें कुछ कैटेगरीज के ऊपर क्वेश्चन आता है रेंज को लेकर के कि इतने से इतनी रेंज के बीच में किस कैटेगरी का एजेंट जो है वो होगा, सरफेक्टेंट किस कैटेगरी में फॉल करेगा। तो इसमें बेसिकली दो रेंजेस बनती हैं, ओवरऑल जो दो रेंजेस बनती हैं जिसमें आपका आता है लिपोफिलिक पोर्शन जो कि ज़ीरो से लेकर के आठ तक होता है, दूसरा आता है आपका हाइड्रोफिलिक पोर्शन जो कि आपका आठ से लेकर के सोलह के बीच में होता है। अब जब वैल्यू सबसे कम रहेगी यानी कि एक से तीन के बीच में रहेगी तो मींस वैल्यू जो है बहुत कम है, मींस ये लिपोफिलिक होगा, means it will be considered as anti foaming agent. किस कैटेगरी में फॉल करेगा ये? एंटी फॉर्मिंग एजेंट की कैटेगरी में। देन वैल्यू थोड़ी सी बढ़ेगी, थ्री से लेकर के आठ तक होगी, तो ये आपका हो जाएगा वाटर इन ऑयल इमल्सीफायर। ठीक है, अभी भी ये आ, इसमें ऑयल पोर्शन जो है वो हायर कंसंट्रेशन में है, तो it will be considered as water in oil emulsifier three to eight value में। अब बात आती है सेवन टू नाइन, काफ़ी बार इस रेंज के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सेवन टू नाइन जो है वो आपकी वेटिंग एंड स्प्रेडिंग एजेंट, ठीक है, वेटिंग एंड स्प्रेडिंग एजेंट की जो रेंज है वो आपकी सात से नौ रहती है। अब बात करूं रेंज एट की वैल्यू अगर आठ होगी तो आठ होगी तो it will be considered as foaming agent. ठीक है, ये क्या कंसीडर किया जाएगा, it will be considered as foaming agent. Then value इसकी थोड़ी सी और बढ़ेगी, आठ से सोलह के बीच में अगर बात की जाए तो आठ से सोलह के बीच में ये हो जाएगा ऑयल इन वाटर इमल्सीफायर। क्या हो जाएगा, oil in water emulsifier. Then तेरह से सोलह के बीच में अगर मैं बात करूं तो ये आएगी आपकी डिटर्जेंट। इस वैल्यू के ऊपर भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है।
देन एक आती है आपकी सोलह से लेकर के अठारह तक, तो सोलह से लेकर के अठारह तक आपकी जो वैल्यू होती है वो होती है सोल्यूबलाइजिंग एजेंट की। किसकी होती है? सोल्यूबलाइजिंग एजेंट की। तो ये सारे इसमें आपको इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा दो वैल्यू जो है वो मैंने आपको पहले भी डिस्कस की कर रखी हैं। सो उसमें एक आपको पढ़नी होती है अकेशिया की, जहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि आपकी आठ वैल्यू रहती है। दूसरी आपकी होती है ट्रेगाकांथ की, ठीक है, ट्रेगाकांथ की एच एल बी वैल्यू जो कि आपकी थर्टीन पॉइंट टू रहती है। तो ये दो वैल्यूज़ भी आपको एडिशनली इसमें पढ़नी है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which test micro organism is used for moist heat sterilization technique. Moist heat sterilization technique जिसमें आपका इंस्ट्रूमेंट जो है वो रहता है ऑटोक्लेव। तो इस केस में कौन सा टेस्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो यूज़ किया जाता है? तो मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन में बेसिलस स्टीरियोथर्मोफाइलस जो है ये टेस्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहता है। सो इसमें ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर है। देन इसके अलावा जो अदर स्टरलाइजेशन टेक्निक्स हैं उसके बारे में बात करते हैं, जिसमें एक आ गया आपका ड्राई हीट, जिसमें आपका क्या यूज़ किया जाता है, हॉट एयर ओवन। क्या यूज़ किया जाता है? Hot air oven. सो इसमें जो आपका टेस्ट ऑर्गेनिज्म रहता है वो आपके रहते हैं स्पोर्स ऑफ, किसके स्पोर्स होते हैं? Spores of Bacillus subtilis. Bacillus subtilis के स्पोर्स होते हैं, जिसमें वैरायटी आ जाती है नाइगर। देन एक टेक्निक आती है आपकी आयोनाइजेशन टेक्निक या आयोनाइजेशन रेडिएशन स्टरलाइजेशन, जिसमें आपका जो टेस्ट ऑर्गेनिज्म है वो आपका रहता है बेसिलस प्यूमिलस। बेसिलस प्यूमिलस जो है वो आपका टेस्ट ऑर्गेनिज्म रहता है किस केस में? आयोनाइजेशन रेडिएशन के केस में। देन अगर मैं बात करूँ फिल्टरेशन के केस में, तो फिल्ट्रेशन के केस में आपका रहता है सीडोमोनास डिमुनिटा। सीडोमोनास डिमुनिटा ये आपका टेस्ट ऑर्गेनिज्म रहता है फिल्ट्रेशन के केस में। देन एक इम्पॉर्टेंट आता है इथाइलिन ऑक्साइड के केस में। इथाइलिन ऑक्साइड जो कि आपका गैसियस स्टरलाइजेशन टेक्निक का एग्जाम्पल है, तो इसमें भी आपका जो टेस्ट ऑर्गेनिज्म रहता है वो रहता है बेसिलस सबटिलिस वेराइटी नाइगर। तो ये आपके टेस्ट ऑर्गेनिज्म हो गए सभी के।
सो अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है standard for disinfectant fluid comes under. So disinfectant fluids के जो स्टैंडर्ड्स हैं वो किस शेड्यूल के अंडर आते हैं? सो, ये आपके आते हैं शेड्यूल ओ के अंडर। सो इसमें ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर है। देन इसके अलावा अदर शेड्यूल जो यहाँ पे दिए गए हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो शेड्यूल आर जो है, शेड्यूल आर आपका इसमें दिया गया है स्टैंडर्ड्स फॉर कॉन्डम्स जो है वो शेड्यूल आर में दिए गए हैं, या फिर अदर जो मैकेनिकल कॉन्ट्रासेप्टिव आते हैं वो सारे आपके शेड्यूल आर में दिए गए हैं। इसके अलावा एक शेड्यूल आर में ही आता है schedule R one. Schedule R one एक शेड्यूल आता है जिसमें आपके मेडिकल डिवाइसेस के मेडिकल डिवाइसेस के स्टैंडर्ड्स दिए गए हैं, किसमें? शेड्यूल आर वन में। देन यहाँ पे दिया गया है शेड्यूल एस। तो शेड्यूल एस जो है उसमें स्टैंडर्ड्स फॉर कॉस्मेटिक्स दिया गया है। देन बात करें शेड्यूल ई की, तो शेड्यूल ई में पॉइजन्स की लिस्ट दी गई है जिनके ऊपर लेबलिंग और अदर रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो रिक्वायर्ड रहती हैं। तो ये हमने तीन चार शेड्यूल भी यहाँ पर देख लिए। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है all drugs belong to Labiatae family except. तो सारे ड्रग्स इनमें से लेविएटे फैमिली को बिलोंग करते हैं एक ड्रग को छोड़ करके। वो ड्रग कौन सा है? सो पेपरमिंट ऑयल, स्पीयरमिंट, तुलसी, ये तीनों ही लेविएटे फैमिली के हैं, लेकिन नटमेग जो है वो लेविएटे फैमिली को बिलोंग नहीं करता है। इट बिलोंग्स टू किस फैमिली को? Myristicaceae family. It belongs to Myristicaceae family. अब नटमेग की बात आई है तो नटमेग को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो नटमेग जो है इसका सिनोनिम जो है, सिनोनिम इज मिरिस्टिका, या फिर इसको नक्स मोस्चाटा भी कहा जाता है। इसके अलावा इसके जो प्लांट पार्ट होता है, जो इसका पार्ट यूज़ किया जाता है, उसके ऊपर क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जाता है। तो इसमें जो है वो कर्नल्स ऑफ द सीड्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। ड्राइड कर्नल्स ऑफ सीड्स जो है वो नटमेग के यूज़ किए जाते हैं। किस प्लांट के किस बोटेनिकल नाम क्या है उसका? So botanical name is Myristica fragrans. Myristica fragrans family हमने देख ली मिरिस्टिकासी। इसके अलावा इसके अगर यूजेस की बात करूँ मैं तो यूजेस में इसके आ जाते हैं, ये आपका एज अ स्टिमुलेंट यूज़ होता है, एज अ कार्मिनेटिव यूज़ होता है, एज अ एरोमेटिक भी ये यूज़ होता है, and as a flavouring agent भी ये यूज़ किया जाता है। देन इसके अगर मैं केमिकल कंस्टेंट्स की बात करूँ तो केमिकल कंस्टेंट में एक तो इम्पोर्टेंट इसमें आ जाता है मिरिस्टिसिन, मिरिस्टिसिन। दूसरा आ जाता है सेफ्रोल। सेफ्रोल इसमें आपको याद रखना है क्योंकि स्पेसिफिकली सेफ्रोल जो है वो कंफ्यूजन क्रिएट कर देता है कभी कभार। तो सेफ्रोल जो है वो आपका नटमेग में भी प्रेजेंट होता है, मेन इसका केमिकल कंस्टेंट होता है। देन एक केमिकल कंस्टेंट है इसका एलिमिसिन। तो ये कुछ केमिकल कंस्टेंट है नटमेग के। बाकी हमने इसमें अदर चीज़ें नटमेग के बारे में देख ली, चाहे उसका सिनोनिम हो गया, biological source, chemical constant and usage, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं क्वेश्चन फॉर्मेशन के लिए। तो यहाँ पे टेन क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। So that's all for this video. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।